हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ओनलाइन तियारी ग्लासिस में और दोस्तों आज हम देखने वाले हैं अपने ट्रांस्पोर्टेशन इंजिनिरिंग के इंपोर्टेंट फॉर्मुलेज हमारे गेट एक्जामेनेशन के लिए ठीक दोस्तों बट अब ही जो हमारे गेट एक्जामेनेशन में सब्जेक्ट आते हैं उनकी ऊपर वीडियो बना दी गई है अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है तो हमने उनकी प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वहां से देख सकते हैं या अब हमारे चैनल की प है उससे क्या करते हैं उसका मतलब एक स्लोप प्रोवाइड कर देते हैं जिसके पानी नहीं प्रोके वह जाए तो कैमिली ओने वाetts kitchen यह कि हमें हमारा तीन तीन होने वाले है इносद तो केंबर में क्या होता है जैसे कि स्थे लेने वाली एक स्द्ट ranks औरेने वाली है तो जो ह 10 टीटा होसे हम कहा लिखते है 1 upon n ठीक है तो इसका formula क्या है y equals to w upon 2n अगला camera जो आता है हमारा वो होता है क्या Parabolic camera क्योंकि इसकी यहां पर shape state थी यहां पर shape कैसी यह parabolic है टेंट ही हम जानते है 1 yn होता है यहां पर हमें जो इसकी height मिलने वाली है अपने camera की वो क्या होती है y question 2x square upon nw यहाँ पर w क्या है यह हमारी width होने वाली है total और x क्या है x है हमारे जिस distance पर हम निकालने वाले हैं माल दीजिए मुझे इस distance पर निकाल ली है तो x की value हो जाएगी माल दीजिए मुझे beach में निकाल ली है beach में मेरी इसकी value क्यों जाएगी w by 2 x की value क्यों जाएगी w by 2 ठीक इस तरीके से अगर आता है हमारा combined camera तो combined camera में क्या होता है कि जो हमारी beach की surface होती है यह surface कैसी होने वाली है यह होती है हमारी parabolic और यह हमारी यह लाजिस कॉर्णर पर जो होने वाली हूँ surface कैसी होती इसका formula होता है हमारा क्या height का formula camera की जो की है y q2 w2 n ठीक तो यह था हमारा camera और हमने देखा थी टाप्स of camera उसका और formula अखला जो हमारा important formula आता है वह होता है किसका ssd यानि stopping side distance तो जो हमारे stopping side distance होता है दूस्तों समारे किसके और breaking distance के होता है मैंने ब्रेक लगाई और ब्रेक लगाने के बात तक मेरी गाड़ी किती दूर तक गई और रोग गई ठीक तो ssd का formula होता है हमारा equals to v into t plus v square upon 2gf इसमें क्या है v हमारा दोस्तों velocity क्या है यह हमारा reaction time plus v square क्या दोस्तों velocity क्या स्क्राइब ग्रेविटी एफ क्या है f हमारा friction coefficient ठीक है अगर हमारी value अगर हमें velocity की value meter per second में दे रखी है तो हम यह वाला formula करेंगे और वहीं velocity की value हमें हमारी वीकल की क्लोव मिटर पर आर में दे रखी तो हम formula यूज करते है अब क्या होता है कि आप question में देखेंगे कहें कि यह आपको breaking efficiency भी दे रखी होती है तो breaking efficiency में क्या होता है कि हमाई break जो है वो इतना percent काम कर रही है तो यहाँ पर हम जो हम इन दौनों formula में हमने f यूज किया था इसकी हम क्या यूज कर लेंगे f की जगह हम यूज करते हैं यहाँ पर f into b क्या यूज करेंगे f into b जैसा कि आप देख सकते हैं मन यहाँ पर formula को modify करके लिख सकता है और velocity मेरी km पर r में होगी तो यहाँ पर formula हो जाएगा और f क्या दोस्तों f मेरे longitudinal friction क्या रखिएगा हमेशा जो friction की value होगी हमारी वो किसकी बीच में लाइक करेंगी 0.35 से 0.40 की बीच में और हमारा यह क्या दोस्तों प्रीविस येर में 0.40 लाइक करेंगी तो एक ही values formula के according हमारी लाइक करती है 3.43 से 3.93 ठीक अब आता है effective gradient gradient का है मान लीजे यह मेरी कुछ एक मैंने ऐसे करके एक slope दे दिया और इसमेरी गाड़ी ट्रेवल कर दिया हो सकता है उपर की तरफ यह हो सकता है नीजा की तरफ तो सबसे पहले आता हमारा क्या gradient तो अप्ग्रीटियंट में क्या होगा कि भाई जो हमारी गाड़ी है वो कैसे दा रही है वो ऊपर की तरफ जा रही है मतलब यहां से इस तरीके से गाड़ी उपर चलती चली जा रही है तो जब भी आपको ऐसा देखे तो इसकेस में एसेस्ट के जो हमारा कि यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर सिर्फ आता था हमारा बट अब क्या जाएगा यहां पर हमारा इस लोगी एड हो जाएगा एफ एफ प्लस टीट बात केंगा डाउन ग्रेडियंट की डाउन ग्रेडियंट में क्या हो दोस्तों हमारी गाली नीचे की तरफ जा रही है किस वैले लोग एक हमारा अब अब आता अगला जो है Overtaking Side Distance Overtaking Side Distance में क्या होते है दोस्तों याद रखीगा कि मान लिजे मेरे सामने एक गाड़ी और चल लिए गाड़ी है कोई ये चल रही है इसकी पीछे क्या है दोस्तों इसके मेरे पीछे एक और गाड़ी चल लिए अभी क्या करना चाती है ये गाड़ी आपको नेएटी जदी ये ओन्जारी जो ए इस गाड़ी को Avortake करना चाहती है मैं कह सकते हैं ये गाड़ी नमर मान लिए Ghani No differences मैनली है ये गाड़ी नम्मर मनलіш आैस तो तो वण स्टों सव गाड़ी का ना चाहती है ठीक तो डे l vem की गलिए तो चल भीडया क्या गाला वेधिकल मैं आपको और ये खळतेता हूं यह रहा हमाल लिजिए ऑज vir? जै क्या है? हमारी जो दोसरा वाला वैग्ट जो स्लोव मोवेग्ल है यानि फी जो है यह यहाँ पर 타이다 जैसे के लेंगे तो टू सेकिंड लेंगे इसके को डीटिक वेलियु टूस फ्लस भी जिस्में एस की वैलियु आती है हो जोए चुंह वह स्बंद्स और दिरिगेंट क्या हो ही तो में हमारा प्लेउसिति के बेख़ा कर दिसमें मुद भी झाल। यानि के डिशीट से एक बेलो किस वह से मुघ कर रहा है थेक। और टी के दोस्तों कि आधा visiting एक एक एकसलेशन दूटू ग्राविटी और एस की आप देख सकते हैं यह सेफ डिस्टेंस होने वाला है ठीक एस की वैल्यू में आपको उपर लखा दिया है अप कुछ फॉर्मर्री दे रखे हैं आपको यहाद रखनी हुगी कि हमें किराथ में वीडल donuts की वैलो डे रखे होती है ठीक, अब आता है अगला फॉर्म ने हमारा जो किये है Intermediate Side Distance, अब क्या आता है Intermediate Side Distance जिसे हम कह बोलते हैं ISD, ठीक, तो ISD की जो value होगी हमारी किसके equal होगी वो हमारी equal होगी 2 SSD के equal, मैं आपको एक relation बता दू हमने OSD, SSD और ISD तीनों पड़ा, तो इन तीनों में सबस्या value होगी किसके होगी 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 हमारी Overtaking Size Distance, उसके बाद Intermediate Size Distance, उसके बाद Stopping Side Distance, ठीक अब आता है अगला, अब इसमें क्या है, इसमें हमारी एक अलग calculation चल लगी है कि मान लीजिए मैंने एक slope दिया, यह मेरी गाड़ी है पहले मैं बता दूँ आपको यह क्या है, यह कुछ इस तरीके से turn है यह मेरा turn कुछ इस तरीके से goal turn है और इसमें मेरी गाड़ी क्या हो रही है, move हो रही है इसमें मेरी गाड़ी है, यह क्या हो रही है, यह move हो रही है हमारी ऐड जियादा होने वाली है और इस सैड पर क्या है यह हमारा ग्राउंड डेवल ठीक इसका मतलब यह है तो उसकेस में क्या होगा हमें प्योad मिरेगली चले ही होगी तो इस पर क्या होगा के शैट्रीफिव्यग्र अ स Principle एक्सल्री एक्सलीर वेven तो हम़ें में Hag इसको कोई प्लस आप उन द्वित रंगी अज़िए जिसमें आपके सकते हैं तो हम एक पाइलू इस ओंने फॉक्षी ऐलू हुआ फ्रिक्शंट गाल तो हम इस calculation को या हम इस formula को और solve करते हैं तो हमें वैल्यू मिलती है इप्लस एप्लस एक्वेस्टो वी स्कॉर अपॉन जी आर जब हमारी वैल्यूसिटी किसमें दिरक्यों मीटर पर सेकेंड में वहीं अगर वैलिश्टी क्लो मीटर पर आर में दिरक्यों होगी तो हमारे पास क्या है इस साइड हाड जाता है बट इसमें एक सीन दे दिया है कि वह दो वैल्यू माँनते हैं ट्रिक्षन हम इस career हम है बिल्कुल बिल्कुल जीरो हमें फ्रिक्षन की कोई पहला होती नहीं तो उस केसमें जो स्टीय हम कहते हैं 10 ट्रेक बैलु मिलीग वह क्या हूँ एक विसक्षर उपमाञा एक्स्टावाइटनिंण अब एक बास समझे एक्षर उइडिनिंग क्या होता है होता क्या है माली जी मेरी रोड है को इस तरीके से करवा है कर रोड का यह मेरी रोड इतनी साइज थी नॉर्मल रोड का लेकिन मैं क्या करता हूं अपनी रोड में मैं अपनी रोड का मतलब विट बढ़ा देता हूं साइज बढ़ा देता हूं उसे हम कहते हैं एक्स्ट्रा वाइडनिंग तो एक्सर वाइडिनिक प्रस्तों मिकेनिकल वाइडिंग प्लस साइकाल वाइडिनिंग बैसका फाम्मला है हमारा एनल स्कुयर अपार्पाउड्व एपार्ण 9.59.5 रूटार जिसम से हमारी किसम होगी फिलिस्टी मेरी होगी किलोवीटर पर ठीक है अगला फाम्मला आता है हमारे किसका transition curve length आपको पता होगा transition कर हमारे वो कर वोते हैं जिनकी value gradually decrease करती जाती है ठीक है जिन में radius की value क्या होने वाली है gradually decrease करने वाली है यहाँ पर जो हम transition कर की value लेने वाले यहाँ तो हमने तीन फॉर्मले दे रहा है हम तीनों में से जो मैक्सिम वेल्यों वो लेते हैं ठीक सबसे पहली होगा कि अगर हमें centrifugal acceleration का rate of change दे रखा हो तो हमें formula हो जाता है लस्ट्रू यानि transition curve लेन दिक क्यों वी क्यों अपॉन CRB क्या वेलिसिटी होगा हमारी मीटर पर सेकिंड में सी हमारा जर्क होगा आरक होगा रेडिस अब करवेचर यहां पर दोस्तों हमें c की वैल्यू भी दे रखेंए c एक्स्ट्रू 80 अब ऑन 75 प्लस वी ठीक है वी वेलिसिटी हमें किसमें वेलिसिटी हमारी होती हैं पर किलोमीटर पर आर में अगर हमें rate of introduction of supra elevation दे रखा हो और हमें या फिर extra वाइटनिंग दे रख क्या हो तो से हम help से भी निकाल सकते हैं transition करके लेंद उसका formula यहां पर यहां पर यह formula का भी यूज करेंगे हैं यह formula जब यूज करेंगे हम जब अपनी payment को rotate करते हैं किसके center के about वहीं अगर हमने अपनी payment को rotate कि किसके about इने रहेंज के about तो हमारा transition करव की length हो जाती है यह एन ड़लू प्लस डब्लू ए ठीक है अब आता है हमारा इसका एक इंपेरिकल फॉर्मला किसका transition कर रोंग की लेंद का जो कि होता है मारा एला सिग्वेस्टू टूपॉइंट सब्सक्राइं पर कव कि कि हम किसके लिए प्लेन और रोलिंग के लिए अगर हमें ट्राइशन कर्व कि वैल्यू निकाल लिए क्लोमीटर पर आर्म और रही टेरन दे रखाओ तो उसका फॉर्मला क्या एल सिग्वेस्टू वी स्कॉर पहुन है यानि कि हमारे पास तीन फॉर्मले और जो हमारे वैल सिग्रेट कंपेंशेशन ठीक है तो ग्रेट कंपेंशेशन के में दो फॉर्मले दे रख्यों होते हैं ठाटी प्लस आपन और और दूसरा 75 अपन आर तो दोनों फॉर्मले से वैल्यू निकालेंगे आर की वैल्यू में गिवन होगी जो होता है मेरे डिस अब करवेचर दॉ अब अद्यारे के ट्रेफिक स्टेडिज अनिलेसिस अफ्राफिक सबसे पहले आता है मारा ट्राफिक वॉल्यूम ट्रैफिक वाल्यूम नंबर वीकल अपन टाइम ठीक है अगला है एवरेज डेली ट्रेफिक तो इसे पार टीवी कहते हैं इसकी वह जिसका फॉर्मला कि हम यह मैंनमनी लिए मेरे बहुत बड़ी रोड थी जो अधा मैं कैना की इतनी अरे की ततने रहा हो थार्य मुल्द है कितने विचल जा रह रहा यह ऑप उपन टाइम से क्राफ 화orth stole होता है एक साल में कितने लोग कितने मतलब वीगल ट्रावल कि यहां से कितने वीगल गुजरे वहीं बात करूँ एन्वेल एवरेज आर्ली ट्राफिक तो इसे हम कहते हैं एस्ट इसमें क्या हुआ मैं कैलकुलेट करूँ मैं कैलकुलेट करूंगा पहले एडीट उसे करेंगे 70 से अब अगर हम नम्मर वीगल इन मंत नेकालेंगे तो इसे डिवाइड करें किसे 30 से ठीक है अगल आता है फाम नमारक इसका स्पेस मीन स्पीड जी से डिवे से तो वाई मान लीजे यह मेरा एक रोड था यह मेरा एक रोड था और दोस्तों यह इस्टेंस के इस किले मैं स्टेडी कर रहा हूं तो इस स्पेस मिन स्पीड हम एक डिस्टेंस के लिए इतना दिस्टेंस अगे तो विए से डियाप ती अप्वाइड शी प्लसी ट्री टेटि आपन ए यहानि कि मैंना कि वाई वेकल निकले पहले बाले को टाम तो ती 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 अं तक तक ताया इस इक वद्सक्राइब कर सकते हैं अपन फॉल दिए अगर माली तो हम क्या करें एन अपन वन एपन वीपले सबस्ट वी अपन वीट्री प्लस टेट अप टूपी एं तो याद रखेगा यह प्रीविश गेड कुश्चन में इस फॉर एक बन चुकिया डार्यक्ट दे रखा में नमबर विएपली ते रखिता है पूछा था इस पीज मी इस पेस मेन स्पीड जिसको फोर्मुला ठाल टाथा इस में डिए जिसको नहीं पताता वो नहीं करता है अब आता है मीन हैस्पीड को रहां में पर एंपर रिक्र यां तॉनिव फिल्ली डॉस प्लूस भीड़ियो होगी यह ताइम में इसपीड होता है उसकी वेल्य कैसे होती है यह इस मैंक जादा होती है है एक अखना आफ हमारे क्याग कोफेश्ट आप रिस्तिट इसन प्रॉच कोफिश्ट रिस्तिट चिर्स है से डिंट करते हैं कि से इस अष्था होता है हमारा वैलेसिटी अप सब्रे किसमें जब एक जो ड़ए करते हैं तो हमें बैल्यू ये मिले वाले ओ यह रिलेशन मिलने वाला है कि प्लास्टिक. प्लिजिन दो हो यनि कालेए कि जिरो तो हमें यह बैलकु रि kızım के ँदुगया आपर 12 डेंशिटी वह बरेसिटी में तो व्में क्यों क्यों को फिर फार्मिला में यह होता है दूसरा आपक्ष के निंग ध्यका है रना आपन space headway और यहां पे space सब्सक्ति हैं हां फोल छोड़ले हमें ग्मीटर में सब्सक्राइब में हों सो Dh Hey अगर सबसे पहली बात अगर मालीजी मेरा दो फेस सिस्टम है कोई दो फेस सिस्टम दे रखाए यानि एक फेस यह सिस्टम यह होगा है एक फेस यह होगा है यहां पहले क्या दो रोड है तो यह पर क्या होगी इस अग्री जान यहां हो इससा कलर नियुक्त कर आइंबर जिसने आप को बता है उसका यलो कलर रहा है वह गलत बोल ला है आप उसे जोलेगा नहीं वह यह तो हमारी हम देखते ट्रेफिक लाइट में तीन रोते हैं यलो त आज दोस्तो रेड ग्रीन और खिके कि तुमान लीजे यह मेरे किया मेरे बी रोड वाय 25 च्छ फर्मいます टेस्का है तो इसका फर्मला हिений तक मेरी रहीड यहां पर भीड रही कि तो मैरे टेरिक पर चाहिंने नहीं उने वाली है वह हम से यह के साथ करते हैं ईचैने अगर्टो फीटिसान अब गृहां प्रपाइब फिससे निचान नकाते हुए तो इसका समय होता है घ्रीनमों ले ट्रीन का सफेट मुई request to number of vehicles traveling at road a upon number of vehicles traveling at road b वही एमबर टाइम की बात है तो इसकी को होता है दुस्तरी हमारे को लोगा SSD प्रेशडी प्रेश्टी के अपन वी एसस्टी के दुस्तरी हमरा stopping side distance W के दुस्तरी हमारी रोड की विड्थ L का यह मारे लेंट और वील बेस और वी का यह यह हमारी वेलोसिटी ठीक है अब कोश्चन पूछ सकता है वाई cycle लेंट क्या होती है cycle लेंट होती है निए कि एक light में लाल भी आजाए green भी है एंबर भी आजाए तो यहनि आप और यहांपर आप जैनते हैं ऑर यहां पर आप जानते हैं कि आरे को को हम क्या लगते है दोस्तों और जी प्लस ए तो इसको उसको मैंने ङूच्फ कर दिया है दूसतों आधी गआ थास में नहीं सकते हैं जिसक्तव और क्या तो उसके वरोड़ी क्या होती है तो सब्सक्राइब तो जानते हैं कि आपने लिग दिया और निमिलिया है थाँ है कितनी समय में तीनों लाइट हमारी आने वाली है ट्रेफिक लाइट में ठीक है अब आता है अगला फॉम्ला किसका एफेक्टि ग्रीन टाइम मैं बता दूं आपको यह हमारे बहुत ही इंपॉटन फॉम्ला है क्योंकि हमारे गेट इंग्जामिनेशन में 2021 में इसके ऊपर क प्रेफिक लोली पॉट करना है लुट अधि लक उता है स्टार्टेव में टायम लॉट रहाव प्रेफिक सिंइव combining में इस करना टमला है जो सब्सराट इस Hill का पिखो घंग में तो पता दिया है याद रहना है याद रखिएगा अगर आपको clearance loss time यहीं इस TCL की value ना दे रहकी हो तो क्या कहते है भाई जो हमारा ember time है तो दोस्तों यह क्या है हमारा ember time है यह यहापर इसे मिटा देता हूं यह scamber नहीं यह ember time है तो जो हमारा ember time अगर हमें clearance loss time में TCL की value ना दे रखी होगी तो हम क्या माल लेते हैं हम मानते हैं कि यह हमारा क्या है TCL है ठीक है से में कोशन था हमें TCL की value नहीं दे रख गती यह ember time की value दे रखे दिए और मैं क्या करना था कोशन को solve करना था ठीक है जिसको फॉर्मला या दता वो उसने कर दिया था अगला मैदा था कौंसा सी नोट साइकल लें ऐल क्या दोस्त हम जानते हैं total loss time 5 हए य कह दो स्थ गया है ratio of normal to saturation flow अली का मैं फॉर्मला दे रहा क्या है 2n plus R L आ को सी 2n plus r n क्या है जिसमें दोस्तों नुम्डर ऑफेज दियूर्ड रही बिदिय ओने वाला है क्यों क्यों क्या है दूर्मल फ्लोव to saturation flow मालो मैं ने देखा वाई दो phase system है phase one में q और s का गो ratio आया वो ये आया phase two में q और s का ratio आया वो ये आया तो हमारा gamma की value मेलेगी वो क्यों मेलेगी दोनों का sum y gamma 1 plus gamma 2 phase one और phase two में जो हमारा ratio आया हम दोनों का add करेंगे और माल लीजे, 4-phase system दे रखा हुआ, तो gamma 1 की value, q upon s की value, gamma 1 में निकालेंगे, phase 1 में, फिर phase 2 में निकालेंगे, फिर phase 3 में निकालेंगे, फिर phase 4 में निकालेंगे, और 4 को add कर देंगे, तो य क्या value की हमारी gamma की value होने वाली है, और जोस्तों य की value हम कह सकते हैं, अगर हम आप, cycle length दे रखी हो, c0, तो उसकी help से हम भी हम green, effective green time निकाल सकते हैं, तो, माल लीजे, जीवा निकालेंगे, phase 1 में जो effective green time, वो किसके उक्वल हुआ, gamma 1, यानि कि जो मेरा ratio आया है, as phase 1, upon total gamma, जो total is gamma की value आया, into c0 minus l, c0 क्या दोस्तों, c0 तो हमारा जैसा ही, जानते है, cycle length, l क्या हमें, form में दे रखे हैं, अगर two phase system है, तो gamma को हम कहलेक सकते है, gamma 1 plus gamma 2, या अगर four phase system होता है, gamma 1 plus gamma 2 plus gamma 3 plus gamma 4, और phase 1 के निकाल ला है, इसलिए gamma 1 ऊपर, या phase 2 के निकाल ला हमें, total effective green time, तो इसलिए gamma 2 ऊपर, और निचे total gamma, ठीके दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना है, यह ह वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्स्राइब करें, अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में,